दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ पूसकाम में लगा तामय के लोटे में रखा हूँ पानी पीना चाहिए या कहिए करनिता के लिए माने हमको ऐसे कोई बीमारी हो गए जिस बीमारी में तावे की मात्रा शरीर में तावा होता है शरीर में सोना भी होता है शरीर में चान्दी भी है शरीर में लोहा भी है ऐसे 18 तक कुछ हमारी शरीर और यह सम्मिट्टी से आया है मिट्टी से जो कुछ भी अंद पैदा होता है उसमें यह सब होते हैbs हम उसे खाते हैँ तो हमारे चाहित में आते हुआ तो शरीर में पावे की मात्रा जब कम हो जाती है तो कई बीमारिया आती है उनमें से एक बीमारी बतो जो आजकल बहुत आती है सिर के बाल जलबी दिलना ये जितने बाल जढ़ने वाले मरीज हैं जिनको ये शिकायत है कि हमारे बाल बहुत तूट रहे हैं समझ लेजे शरीर में तावड़क्त की कमी हो गई है बाने तावड़की कमी हो गई है तो ऐसे लोगों को तावे के लोटे में रखकर पानी पीना बहुत अच्छा होगा बाल बहुत मजबूत हो जाएंगे इसी तरह से आँखों की रोशनी कम हो गई है उसमें भी तामर तब तो कम हो जाता है तो उनके लिए बहुत अच्छा है कि तावे में रखका हुआ लोटे का पानी आप लिए ऐसे कुछ मरीज हैं जिनके बारे में मैं कल और परसों दोनो दिन में बताने वाला हूँ कि किन को ये पीना है लेकिन आज प्रशन आगया इसलिए इशारे में कहता हूँ कि अगर आपको कोई बीमारी नहीं है तो सादा पानी ही आपके लिए सबसे अच्छा है और अगर है तो कल आप ध्यान रखेएगा मैं बीमारीयों की एक सूची पढ़कर बताने वाला हूँ उसमें आप कहा फिट होते हैं उसके हिसाब से आप तावे के लोटे का पानी पी सकते हैं लेकिन एक चीज हमेशा याद रखेए तावे के लोटे का पानी लगातार गई पी सकते हैं बीच बीच में उसको रोगना पड़ता है, तीन महीने लगातार पी लिया, अब एक महीने छोड़ दीजे, फिर एक महीने छोड़ दीजे, फिर तीन महीने पी लिजे, फिर एक महीने छोड़ दीजे, फिर तीन महीने पी लिजे, फिर एक महीने, ऐसे करके चलेंगे, तभी उ कमेंटों शेयर करें और हां हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें